उदासीन आश्रम के महा मनलेश्वर स्वामी शांता नंद जी महराज के सत शिष्य एवं युवा संत दिव्या नंद जी महराज के मुखारबिंद से दिव्य श्री रामकथा का प्रसारन हल्चल चैनल पर प्रतिदिन सुबे 9 बजे से 9.30 बजे तक और साइस 5.30 बजे से 6.00 बजे तक किया जा रहा है आप सभी इस दिव्य श्री रामकथा का श्रवनकर प्रभू कृपा के पात्रवने आप अप प्राइश्चित के लिए तयार हैं अब आपके सामने कर्म जो कर्म का फल है वो तो आएगा ही आएगा पर अब वो जो फसल कटके आई है आपके सामने अब आप उसको स्विकार कर रहे हैं सहज स्विकार कर रहे हैं तो जिस तरह गंगा आपको कर्म फल भोगने के लिए तैयार कर देती है ठीक उसी तरह ये राम कथारूपी ज्ञान गंगा प्रवाः आपको जीवन को भोगने के लिए तैयार करेगा और देखिए किसी भी व्यक्ति के जीवन में दो तरह की समस्याइं हो सकती हैं एक बाहरी और एक आंत्रिक एक बाहरी जगत की समस्या है यह से परिवार में कोई विवाज चल रहा है कभी किसी को धन की कोई समस्या है किसी को स्वास्त की कोई समस्या है यह सब बाहरी समस्या है और इनका इलाज आपको बाहर ही मिल जाएगा पर असल गुत्ती किसी भी वेक्ती की जीवन में तब उलचती है जब उसे आंत्रिक समस्याई खेल लेती हमारे जीवन में कुछ भी गलत होता है या हमारे अनुसार कुछ भी अशुब होता है तो हम सबसे पहले प्रश्ण क्या करते है मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ मैंने ऐसा क्या किया मैंने किसी का क्या बिगाड़ा हर कोई करता है न प्रश्ण भगवान को मैं ही एक मिला क्योंकि हमें पता नहीं है कि इसमें हमारा कितना हाथ है आज परिस्थित्यां ऐसी हैं दीवी और सचनों कि हमारे घर बड़े हो गए पर परिवार छोटे हो गए आज दुकानों पे दवाईयां बहुत अच्छी अच्छी मिलने लगी परन्तु हमने अपनी सेहत बहुत खराब कर ली हैं आज हमने खूब पैसा कमा लिया शांती कहीं न कहीं खो गई और मुझे एक बहुत संदर बात लगती है कि हम मनुष्यों ने मनुष्यों की जन संख्या तो बहुत बड़ा लिए परन्तु इतनी जन संख्या में मनुष्यता ढूनना बड़ा मुश्किल है मनुष्य बहुत है हमारे पास पर मनुष्यता ढूनना बड़ा मुश्किल है और यही सब परिशानिया हमारे सामने जीवन में एक प्रश्न बनके खड़ी हो जाती है हमारे सामने सवाल बनके खड़ी हो जाती है पुन्य क्या है, पाप क्या है, सही क्या है, गलत क्या है, स्वर्ग क्या है, नरत क्या है, मृत्यू क्या है, जीवन क्या है तब हम परिशान होते हैं और एक बात बताईए, आपने कभी अपने बच्चों से ये बात पूछना जो मैस का प्रॉबलम होती है न तो उनको कभी भी मैट्स करने में आनन्द आएगा ही नहीं जब उनसे solution निकलेंगे ही नहीं जैसे जैसे हर समका उनसे solution निकल जाएगा तैसे तैसे वो अपने आप खुद बखुद और exercise आगे करते रहते हैं भाव ये है कि जिस तरह हमारे मन में इतने अनेक प्रश्न होते हैं तो ये प्रश्न हमें दुख की खाई में ढखेल देते हैं और जब हमें इनके उत्तर मिल जाएं जब ये गुथियां सुलजनी शुरू हो जाएं तब हम सुखी हो जाते हैं और राम कथा यही करती हैं, गोस्वामेज ने लिखा, कि राम कथा सुन्दर करतारी, संसय बहर उड़ावन हारी, हमारे चबूतरे पर कोई पक्षी बार बार आए ना, तो उसे भगाने के लिए हमें कोई बहुत सेना खड़ी करने के जरूरत नहीं है, बहुत अब शब्द ब देखती हैं, अगर ताली बजाओगे न, वो चला जाएगा, तो राम कथा जो है, यह उस ताली का काम करती है, जो सभी संदेहों के संदेह रूपी पक्षी को हमारे मन रूपी घर के चबूतरे से उड़ा देती है, बस सवाल इतना सा है, कि है कहूं तो है नहीं, और नहीं कहूं तो है, और इस है नहीं के बीच में, कुछ ना कुछ तो है, बड़ा रंबा चोड़ा द्वंध है, यह नौ दिन में, यह नौ दिन में अच्छी खासी कुष्टी हो जाएगी, मुझसे हर कोई जब से मैं आख पुराय हूं ना, मुझसे हर कोई एकी सवाल प शुरू करता हूं, नौ दिन की इस राम कथा का सवराज भार तुम पर रखता हूं, मैं कोई अपने पिता जी की बायोग्राफी सुना रहा हूं, जिसकी कथा वो जाने, और हाँ, मैं सभी आयोजगों से दो बाते कहूंगा, एक आप लोग इस भ्रह्म में मत रहिएगा, कि आपने बहुत भव्य आयोजगों आयोजित कर लिया, चलिए मान ले कि आपने भव्य आयोजगों को एक इस आयोजगों को भव्य स्वरूप दे दिया, परंतु इस आयोजगों को दिव्य स्वरूप देने का काम आपका नहीं है, ये मेरा निजी अनुभाव है, कि भव्यत इनसान खुद पैदा कर सकता है, पर दिव्विता सच में करपा से आती है, और मैं सभी आयोजिकों को ये निवेदन करूँगा, कि देखिए, आपने कोई व्यवस्ता अच्छी की होगी, तो भी कथा के बाद चार लोग बोलेंगे ये अच्छा नहीं था, वो अच्छा नहीं था, और आपने कहीं चूक रख दी होगी, फिर तो उन्होंने तो बोलना ही है, तो समाज में चार लोग आपके बारे में क्या कह रहे हैं, क्या नहीं कह रहे हैं, सिर्फ इन्हीं चीज़, आज अगर आपका आयोजन की, सबने प्रशंसा की ना, तो भी उससे अपना मन मत भरियेगा, ये मुख्य बात जो है, ये मैं आयोजकों से कह रहा हूँ, क्योंकि सच में ऐसा ना हो, मैं जानता हूँ, कि सेवा एक बहुत बड़ा अपने आप में एक तप है सेवा करना, सेवा में, सेवा का फल ही तब मिलता है, जब व्यक्ति अपने आपको भूल जाए सेवा करते हुए, अगर आप ऐसी सेवा कर रहे हैं, तो मैं आपको ये पतंतता भी देता हूँ कि आप अगर कथा नहीं सुन पाए तो ना सहीं, आपकी सेवा आपके लिए एक नया द्वार खोल सकती, एक नया आयाम खोल सकती, यह परन्तु, आप सब अपने दिल पे हाथ रखे, अपने आप से पूछिए, क्या आप सेवा इस भाव से कर रहे हैं, कि अगर किसी ने भी आपका नाम स्टेज से नहीं लिया, किसी भी बैनर में आपकी फोटो नहीं आए, किसी भी आयोज़ग सिविती में आपको नहीं बुलाया गया और फिर भी, आपके मन में कोई दुएश नहीं है, आप फिर भी उतनी सरलता, सहजता, मुस्कान के साथ, अपनी सेवा दे पा रहे हैं, तो विश्वास कीजिए, नहीं सुनेंगे चल जाएगा, आप अपना काम करो, पर हमें अक्सर जो देखने को मिलता है, कि ऐसा होता नहीं है, आदमी थोड़ा सा काम करता है, और उसके वदले में बहुत सारा यश चाहता है, ठीक है, यश भी मिल परंतु, राम कथा यही सिखाती है, कि आप अगर समाज के चार लोगों से प्रशंसा सुनने में ही अगर आप सुखी हैं, तो विश्वास कीजिए, ये कथा आपके लिए है ही नहीं, बड़ी कठोर बात है, परंतु, सच कह रहा हूं, अगर आप सिर्फ समाज के चार लोगों के पीट पे दी हुई थपकी से प्रसंन हो रहे हैं, तो विश्वास कीजिए, ये कथा आपके लिए नहीं है, आप गलत जगा आके बैठे हैं, परंतु, अगर आप राम के चरित्र की और एक द्रिष्टी डालते हैं, हम नौ दिन इस चरित्र को मैं एक और निवेदन करूँ आप सबसे, मैंने कहा ना, आज तो सिर्फ तैयारी है, मैं आप सबसे निवेदन करूँ, बहुत संदोश गुरुजी ने बहुत संदर बात कह कि ये धार्मिक गरंथ नहीं है, ये इतिहासिक गरंथ नहीं है, और चाह धार्मिक भी कहते हैं न, तो वो तो बिचारे बात दे हैं, उनको तो पांदस निट बोलना है, तो धार्म की व्यक्या कहा करने बैठेंगे, परंतो नौ दिन में कभी अवसर मिलेगा, तो जरूर इ अलग चीज है, संप्रदाय अलग चीज है, ये एतिहासिक गरंथ नहीं है साहब, ये धार्मिक गरंथ भी नहीं है, ये एक सांस्कृतिक महा काव्वे है, सांस्कृतिक महा काव्वे उसे कहते हैं, जो व्यक्ति को सु संस्कृत करता है, जो व्यक्ति को सही गलब की समझ बत जो व्यक्ति को जीना सिखाता है जो व्यक्ति को उसके संस्कृति में ढालता है उसे संस्कृतिक महाकाव्ड कहते हैं और इसलिए आप जब नौ दिन में राम को सिर्फ भगवान न समझें आपने अगर आज मेरे वक्तव के आरंब में राम को इश्वर समझ लीजिया अगर ल अरे वो तो भगवान थे, उनकी बात अलग है, उनकी लिला अप्रमपार, ये सब बाते कहके अपने मन को बुद्धु बना रहे हो, अपने मन को मुर्क बना रहे हो, पहले दिन इश्वर मत मानो, और मेरा दावा है, नौमे दिन ये परशन मैं दुबारा आप से होगे, कि भगवान राम है वो, वो व्यक्ति अपने करमों से राम भगवान बना है, इसलिए आज, वो स्वामजी द्वारा रचित, श्री राम कथा में, श्री राम चरित मानस को आधार बना कर, हम राम कथा में प्रवेश करने जा रहे हैं, मैं अपने आप से यही करूँ, कि इस कथा के लिए अपने आपको सर्ज कीजिए सहाब, नौवे दिन आपको यह मैं बात बताऊंगा, कि क्या हुआ, अगर चार लोगों ने आपकी प्रशंसा नहीं की, आपका कही नाम नहीं आया, अगर आप राम जैसा चरित्र जीते हैं, इस चरित्र को आप जीवन में उतारते हैं, तो फिर समाज आपकी क्या प्रशंसा करेगा सहाब, फिर कौन प्रशंसा करता है, यह नौवे दिन ही बात करेंगे, भगवान की प्रशंसा सिर्फ अयोध्या वासियों ने नहीं की थी, आखरे दिन मैं इसमें विस्तार से चर्चा करूँगा, बात यह है कि आपके जीवन की प्रार्थमिक्ता क्या है, क्या आप समाज के कुछ लोगों की तारीफ से प्रसंद होना चाहते हैं, या हमारा लक्ष कुछ बड़ा है, चुनाव आपका है, वरना रही बात राम कथा की तो राम कथा तो एक श्लोग में भी पूर्ण हो जाती है, रामायन, इतनी सी तो है रामायन, एक श्लोग में हो गए, और बताव, नौ दिन अब क्या बोलूँ मैं, संतुर्ज गुर जी टार्श के हो, बताते हैं मुझे पास में गाउं है, तो गाउं में जब लोग बात शीत करते हैं, तो पेड के नीचे कुछ बुजरुग जैसे रामायन में धराई क्या है, एक राम, एक रावन्ना, एक छत्री, एक बामन्ना, एक शत्री है और एक ब्रहमन, एक राम, एक रावन्ना, एक छत्री, एक बामन्ना, और वा ने बा की तिय हरी, तिय है ने स्त्री, रामन ने भगवान की पत्नी का हरन किया ना, तो वा ने बा तो देवी और सजनो, रामायन, अगर इतनी सी होती, तो ये नहीं कहा जाता कि हरी अनन्त, हरी कथा अनन्त, कुछ विस्तृत रूप है, बात सिर्फ इतनी सी है, मुझे शद्धे मुरारी बापोजी की एक बात याद आती है, वो कहते हैं कि लगबक पच्पन वर्ष से ज्यादा और लगबक साथ सो आठ सो कथा से ज्यादा वो नौ दिन की कथाएं कर चुके हैं, और उन्होंने बात कही तो मेरी आँखें भराएं, उन्होंने एक बात बहुत सुंदर लगी मुझे उनकी बात, उन्होंने कहा कि इतने स काल होगे कथा करते हुए आज भी ऐसा लगता है कि अभी तक राम कथा कि मैं भूमिका ही बना रहा हूं अभी राम कथा तो कहीं नहीं पाए तो मैं ये कैसे कह दूँ कि राम कथा इतनी जल्री समाप्थ हो गए लोग क्या कहते हैं कि भाई समझ नहीं आती कभी पढ़ा हो तो एक जगा मैंने पढ़ा मुझे अच्छा लगा कि जो लोग हिंदुत्व और अपने अपने संपरदाय को रक्षा के लिए अलग-अलग दावे करते हैं दंगे फसाद करते हैं ये वो ही लोग हैं जिनोंने कभी गीता, रामायन, कुरान उठा के देखी भी नहीं हम सब के बीच में परमशद्धे महाराश्री का आगमन हुआ है, मैं व्यास पीट से आपका स्वागत करता हूं, आपके शर्णों में बंदन करता हूं और आप सब की और से महाराश्री का बंदन करता हूं हम सब का बड़ा स्वाग्य है, मैंने आरम में भी कहा था, अब तो आप समझ गए ना स्वाग्य क्यों है, तो आरम में मैंने ये बात कही थी कि स्वाग्य के विशह है, राम का था, सुनने या कहने को मिले, ये परम स्वाग्य का विशह है, कि संतों का आशिरवाद हो उसके साथ गुरुजनों की आशिरवाद की साया हो इस वड़कर और क्या चाहिए ज़ए अपुन्हे आप सब की और से व्यास स्पेट की और से महाराश्री की चरनों में नमन करता हूं और महाराश्री की आगया से कथा को हम आगे बढ़ाएं देवी और संजनों मैं आप सब से दिन कर रहा था तो दीवी और सजनो हम कहते हैं ना समय बदल गया समझ नहीं आती यह सब बाते पन मेरे मन में विचार आता है कि संस्कृत के प्रकांड विद्वान होने के बावजूद रामचरत मानस को गोष्वमी जी ने जब लिखा तो उसे हिंदी में या अवधी में ही क्यों लिखा एसा नहीं है कि उन्हें संस्कृत नहीं आती ती इस भूल में मत रहेगा परंतु इतने विद्वान होने के बावजूद उन्होंने इसे अवधी में लिखा इसे हिंदी में लिखा, कारण क्या है? निश्चित रूप से मेरे बाबा के मन में ये भाव रहा होगा कि जिस व्यक्ति का चर्टर मैं लिखने जा रहा हूँ जब वो खुद खास होते हुए भी एक आम व्यक्ति के तरह जिया है जब वो खास होते हुए भी आम बना है जब देखिए आम से मुझे याद आया आम का फल होता है संसार का आप कोई पदार्थ खाओ एक बार आपने उससे चबा लिया उसका रस ले लिया कोई विर्ला कर ले तो कर ले पर मैं तो नहीं कम से कम कर सकता कि एक बार उससे चबा लिया उसका रस ले लिया उसके बाद पुने अपने मुख से उसे बाहर निकालो अपनी हतेली पे रखो उसे दो मिनट देखो और फिर मुख में डालो नहीं होता, घ्रना हो जाती है हमें अभी तक तो रस ले रहे थे पड़न तो आम एक ऐसा फल है कि जिसको हम एक बार नहीं बार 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 अपने मुख में डालते हैं बार बार उससे मुख से निकालते हैं हर बार नया रस हर बार नया रस राम का चरित्र ठीक उस आम के फल जैसा है आप जितना प्रयास करेंगे बार बार इसे हम मुख में मुख में आर्था बार बार इसे सुनते हैं बार बार जीवन मिढ़ालने का प्रयास करते हैं फिर कोई नई बाद, फिर कोई नई बाद, फिर कोई नई बाद समझ आती है तो निश्रित रूप से गुस्वामित उनसिदा जी के मन में ये बात रही होगी कि जिस व्यक्ति का मैं चडित लिखने जा रहा हूँ जब वो खुद आम बना है तो उसके उपर लिखा गया सद्गरंत इतना खास कैसे हो सकता है खास का भाव बावा ने ये विचार किया होगा कि रामचरित मानस ये घर घर तक पहुँचने चाहिए ये कैसा अदबुद इवं विलिक्षन गरंत है देवियोण सजनों जिसमें हमें कथा और उपदेश का मनिकांचन योग प्राप्त होता है अदिक्तर सदगरंतों में हमें केवल उनके विशे से संबंदित सामगरी पढ़ने को मिलती है परन्तु रामचरित मानस ये कैसा सदगरंत है जिसमें कथा और उपदेश का मनिकांचन योग मिलता जहां कथा के साथ साथ गुष्वमी जी ने उपदेशों को इतने सरल ढंसे आम आदमी के सामने रखा कि मानस के लिए बात कही जाती है कि मानस की चौपाईयों को एक चरवाहा भी समझता है और मानस के प्रसंगों के उपर लोग पीएशडी भी कर रहे है ये सरल है तो इतनी सरल है कि चरवाह समझे और कठिन है तो फिर लोग डिगरिया पा रहे हैं इसके उपर तो बाबा का यही मनुभाव है कि मानस घर घर तक पहुँचनी चाहिए ये केवल विद्वानों की पुस्तकाले की शोभा नहीं बनकर रहनी चाहिए ये केवल हमारे मंदिरों में आरती के लिए नहीं रखी जानी चाहिए बलकि हम जहां बैठते हैं जहां पढ़ते हैं जहां अमारा रोज का आना जाना है ज्यादा तर समय मानस उसके आसपास हो कभी भी समय मिले आप उसे उठा के पढ़िए आपके एक हाथ में आप चाय पी रहे हैं कॉफी पी रहे हैं एक हाथ में मानस है अरे कोई दिक्कत नहीं कितने उलज़नों में पढ़ोगे पहले कुछ कर तो लो पढ़ तो लो समझ तो जाए कुछ और जैसा मेरा भाव रहा किराम कथा संतोष गुर्ज ने एक और बहुत संदर बात कहीं मुझे अभी ध्यान आई है कि कथा उस ब्यक्ति की नहीं है कथा तो काईदे से गुणों की है हसल में देवियोर सजनु हम इसे बड़ी सरल उधारन से समझें कि जैसे हमारे घर में कोई घटना घट जाए या हमारा किसी के साथ जगड़ा हो जाए तो हम क्या कहते है बहुत ज्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है तुम्हारा और तुम्हारे परिवार का सारा कच्छा चिटखा है हमारे पार कहते हैं ना और काईदे से देखा जाए तो महराज दश्रत और उनके परिवार में घटने वाली घटनाओं का ये कच्छा चिटा नहीं है तो क्या है और ऐसे ठेट शब्द का प्रयोग भी मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि हम जानते हैं कि कुछ घटनाएं ऐसी होती है जो हमारे घर की देहलीस को लांग नहीं पाती भाव ये है कि घर में घटित होती हैं घर तक ही सेमित रहती हैं पडोसी को भी पता नहीं चलता और जो पती-पत्नी हैं उनके बीच में कुछ ऐसी बाते होती हैं कुछ ऐसी घटनाएं होती है जो केवल और केवल उनके कमरे तक सेमित होती है उनके कमरे के बाहर नहीं जाती है हर बात की एक सीमा है एक मर्यादा है परंतु कुछ बातें कुछ घटनाएं ऐसी होती है जो घर की दहलीस को लांग कर गली, महले, शहर, राष्ट, विश्व इन सब में चर्चा का विशे बन जाती हैं अकबार की सुर्खियां बन जाती हैं इतिहास के पन्नों में दर्ज हो जाती हैं ये घटनाएं और तब वो घटनाएं उस परिवार का कच्चा चठा कहलाती है महराज दर्शत के परिवार में जो कुछ घटा वो उस समय भी आज हम कहते हैं ना महराज कली उगा गया है परस्तितियां बदल गई है अरे हमने भोगा ही कितना महाँ परस्तितियां आप देखो तो सही नौ दिन में हम पूरे हर बिंदू के उपर विचार करेंगे कि जो पारिबारिक समस्यां आज हमें देखने को मिल रही है ये उस समय महराज दर्शत के परिवार को भी देखनी पड़ी परंतु उस परिवार में एक पात्र एक चरित्र ऐसा था जिसने अपने जीवन की हर प्रतिकूलता को अनुकूलता में बदब दिया जब लोगों ने उन्हें सिंघासन से जंगल में भेजने का सोचा तो उन्होंने जंगल को ही अपना राज्य बना लिया भाव मेरा ये है कि कथा गुणों की होती है व्यक्ति की कब से होने लगी लोग कहते हैं नाम है राम चरित्मानस तो केवल भगवान राम का यशोगान है एक राजा का यशोगान है एक व्यक्ति की कथा है एक परिवार की कथा है परंतु कोई पूछे कि भाई अगर इसमें लंकनी की कथा है तो तृष्टा की भी कथा है अगर बाली की कता है तो हनुवान जी की भी कता है अगर कैकई की कता है तो कोशल्य जी भी है अगर रावन है तो भगवान राम भी है बात सर्व इतनी सी है कि चुनाव हमारा है रिशी वालवीक ने भी नारत जी से यही कह था तेश गुण बताये थे कि ये गुण किसके अंदर आज भी ऐसा कौन सा मनुश्य है जो उतना ही विनम्र हो जब विनम्रता उसकी हो जब बात करे तो ऐसा लगे कि जैसे मुख से अमर्त वरश रहा हो परंतु कठोर ऐसा हो कि जब धनुश उठाए तो देवता भी उसे युद में पराजित ना कर पाए जब किसी से बात करे तो इतना सरल हो कि हर कोई उसे अपना समझे और विद्वान ऐसा हो कि लोग उसे ही भगवान मान बैठे लोग उसी के उपर ही बात करना शुरू कर दे ऐसा कौन है जिसके अंदर समुद्र के समान गंभीरता है ऐसा कौन है जिसका मन आकाश की तरह विशाल है तेश गुण बताये है अब तब नारज जी ने कहा था कि ये एक व्यक्ति के अंदर मिलना बड़ा मुश्किल है परंतु एक है अयुद्या के राजा रामा भाव मेरा ये है कि चुनाव आपका है ये कथा तो गुणों की है गुण स्वामी जी ने सुत्र छोड़े आपको एक छोड़ा सा प्रसंग सुनाओ एक पिता के दो बच्चे थे पिता था अवल दरजे का शराबी और निशित रूप से जब वो शराब पी के आएगा तो घर पे आके कोई बच्चों के और पत्नी की आरती तो उतारेगा नहीं पत्ने के साथ दुर्वयवहार करना उस पे हाथ उठा देना बच्चों के साथ दुर्वयवहार उन्हें अपशब्द बोलना ये सब उनके घर में रोज होने वाली घटना थी समय बीता गया, पिता की मृत्यू हुई और दोनों बच्चे बड़े हुए, संयोग वश जो बड़ा बेटा था वो एक बहुत सफल व्यक्ति बना बहुत अमीर और बहुत सफल पर जो उसका छोटा भाई था वो अपने पिता की तरह अवल दर्जे का शराबी बन गया और वो ही सब करने लगा जो गलतिया उसके पिता करते थे जब ये बात मीडिया में पहुंची तो सब ने सोचा भाई, दोनों सगे भाई हैं फिर भी एक इतना सफल और ये कैसा कारण क्या है पूछें, तो पहले छोटे भाई के पास गए भाई, बड़े से तो कि भी आसल में बात ये है कि हमारे जो पिता जी थे वो बहुत बड़े शरावी थे और हमने बच्पन से उन्हें अपनी मा को मारते हुए देखा है हमारी मा को अप्शब्द कहते हुए देखा है हमारे साथ कभी उन्होंने उचित वह, हाथ तो किया नहीं अब आप एक बात बताओ कि शरावी का जो बेटा है वो शरावी नहीं बनेगा तो क्या बनेगा ठीक अब उस बड़े भाई के पास गए उससे पूछा भाई आपके छोटे भाई कि ये गती है और आप इतने सफल है कारण किया है तो उसमें भी बड़ा कमाल का जवाब दिया बोले असल में बात ये है कि मेरे पिता जी बहुत बड़े शरावी थे वो रोज घर आते मेरी मा के ओपर हाथ उठाते मेरी मा के साथ दुर वहार करते कभी हमारे साथ उन्होंने उच्छी त्ववार नहीं किया हमें अब शब्द बोलते तो रोज उनको ऐसा करते देखते देखते मैंने बच्पन में एक बात तो समझ ली थी कि शराव पियोंगा तो ये सब होगा और उस समय मैंने मन में ये संकल्प ले लिया था कि जिन्दगी में कुछ हो जाए शराव को कभी हात नहीं लगाऊंगा भाव ये है कि कथा गुणों की है चुनाव आपका है आपके सामने रावन भी है आपके सामने राम भी है आपके सामने बाली भी है आपके सामने हनुमान भी है हमारे साथ दिक्कत सिर्व इतनी सी है कि हम आरती राम की उतारते हैं और आचरन रावन का रखते हैं पाठ हन्वान चारिसा का करते हैं और कृत बाली के होते हैं और जैसा कि मैंने आप से कहा राम कथा आप से ज्यादा कुछ नहीं मांगती बस एक चीज है कि आप अपनी जिग्यासा बनाए रखें सवाल पूछते रहें मन में यहाँ पे तो कैसे पूछेंगे हो सकता है मेरा वक्तव आपके हर सवाल का जवाब न दे पाए परन्तु आपको भी मानस का अध्यन करेंगे या कभी जीवन में आपको किसी बुद्ध पुरुष का सत्संग मिले तो निश्यत रूप से वो आपके हर प्रशन का आपको उत्तर देंगे बस बात इतनी सी है कि जैसे चाय की प्याली अगर पहले से भरी हो तो उसमें और चाय नहीं डाली जा सकती आपका दिमाग पूर्वा ग्रहों से पहले से भरा होगा आप पहले से इमान के बैटे हैं अपने दिमाग में पहले से राम कता पूरी बना के बैटे हैं आपके आप पहले से इमान में सोच के बैटे हमको ये आता है हमको वो आता है हमने इतनी कता सुन ली हमने मेरे साथ जीवन में ये चमतकार हुआ और मेरा ये मानना है और एक बार ये हुआ एक बार वो हुआ ये सब आपके पूर्वा ग्रह है इन सब को जैसे बाहर जूते उतार के आए हैं ये सब बाहर छोड़ के आई है आप खुले दिमाग के साथ बैठेंगे राम कथा आपको बहुत कुछ दे सकती है एक नए आयाम के दर्वाजे आपके लिए खोल सकती है बस प्रश्न है कि क्या आप इसके लिए तैयार है या नहीं और जैसा कि मैंने आरमों में कहा था कि ये केवल कथा नहीं है ये सिर्फ परिवारों में पैदा होने वाले द्वंद की ये कथा है जीवन की और मैं दिव्यानंद दासिंद आप सबको आमंतरत करता हूँ इस कथा रूपी यात्रा पे आप सम मेरे साथ चलिए और मेरे साथ आपको आज ही चलना है बस कल भगवान आ जाएंगे फिर उनकी जिम्मेदारी वो अपने आप समालेंगे भाव ये है कि आप इस यात्रा में मेरे साथ चलें जो जीना सिखाती है जो मनुष्य को मनुष्य का धर्म सिखाती है जो कीचर से उठके कमल बनना सिखाती है और इश्वर करपा करे ये राम कथा हम सब के लिए शुपकारी हो हम सब के अंदर धर्म के बीज स्थापित हो इसी शुपकामना के साथ आईए दिवी और सेजनों गो सौमी जी ने समवस ओर ऐसे एक तीसा कहूं कथा हरिपद धर सीसा नौमी भौम बार दिनमासा अवद पुरी यह चरित प्रकासा सोला सो एक्सिस में नौमी की तिथी पे मंगलवार के दिन दुपहर को बारा बजे राम नौमी के दिन हर नौमी के दिनि seinन sitten